ये देख रहे हैं आप, तो ये तेल है और ये शीशी। तो आज इसका ये रबड़ वाला का एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो दवा वाली है इसका ढक्कन हम देख रहे हैं और ये जो है तेल। अब हम क्या करेंगे, इसको ढक्कन में, इस ढक्कन को, ये रबड़ वाले को इसमें डालेंगे और पहले इसका साइज हम नाप लेते हैं कितना बड़ा है। जैसे हम इसको डालेंगे बारह घंटे या चौबीस घंटे के लिए छोड़ देंगे तो ये बहुत बड़ा हो जाएगा। और कितना बड़ा होगा इसको हम नाप कर देखते हैं। पहले इसको जो है कि हम नाप कर देखेंगे। तो ये देखिए, ये सेगमेंट में ये देख रहे हैं आप, तो ये तेल है और ये शीशी। तो आज इसका ये रबड़ वाला का एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो दवा वाली है इसका ढक्कन हम देख रहे हैं और ये जो है तेल। अब हम क्या करेंगे, इसको ढक्कन में, इस ढक्कन को, ये रबड़ वाले को इसमें डालेंगे और पहले इसका साइज हम नाप लेते हैं कितना बड़ा है। जैसे हम इसको डालेंगे बारह घंटे या चौबीस घंटे के लिए छोड़ देंगे तो ये बहुत बड़ा हो जाएगा। और कितना बड़ा होगा इसको हम नाप कर देखते हैं। पहले इसको जो है कि हम नाप कर देखेंगे। तो ये देखिए, ये तो सभी ढक्कन को हम जो है कि छोड़ेंगे इसमें, ठीक है।
छः सूता।
तो ये जो तेल है इसमें डाल देंगे और इसको जो है कि सारे ढक्कनों को इसमें रख करके बंद कर देंगे। अब चौबीस घंटे बाद देखेंगे कितना साइज का हुआ है। तो इसको मैं खोल दिया। अब इसको पहले ऐसे डाल देता हूँ। तो सारे ढक्कनों को हमने डाल दिया इसमें। अब इसमें जो है कि हम इसको जो है कि खोलते हैं। अड़तालीस घंटे बाद जो है कि मैं खोल रहा हूँ। अब देखिएगा, तो देख रहे हैं ये कितना बड़ा बड़ा सा हो गया। इसको बाहर मैं निकालता हूँ। पहले तेल को इसमें, अब तेल मैं इसमें पूरा उड़ेल देता हूँ। ही नहीं रहा है, इतना बड़ा बड़ा सा हो गया है, देख रहे हैं ये। अब इसको हम ऐसे करके निकालेंगे, देखिए ऐसे, देखिए दो निकला। इस तरह से पूरे को निकालेंगे हम। देख रहे हैं कितना बड़ा हो गया है ये। तो ये देख सकते हैं ये शुरू वाला जो है पहले वाला रबड़ और बिना तेल में डुबोया हुआ, और ये देखिए तेल में हमने डुबे दिए थे, कितना बड़ा है। चलिए मैं इसका साइज आपको दिखाता हूँ। और तो देख रहे हैं ये कितना बड़ा है, और ये देख रहे हैं। अब इसके ऊपर देखिए ये कितना छोटा लग रहा है, देख रहे हैं। ये तेल में नीचे वाला भिगोया गया था, भिगोया गया था, ये देखिए। <laughs> तो रबड़ को कैसे हम बढ़ा सकते हैं, तो ऑयल में देखिए, ऑयल का रिएक्शन देखिए, रबड़ को जो है कि बढ़ा दिया। देख रहे हैं कितना, देख रहे हैं कितना बड़ा कर दिया है। तो यही रहा मेरा Science experiment कि रबड़ को कैसे बढ़ाएं, यानी कि oil, oil vs rubber.
तो देखिए ये सवा इंची का रबड़ हो गया है और ये पौना इंच। ये देखिए ये आसानी से लग जाएगा। देखिए लग गया, देख रहे हैं आप। अब देखिए यही जो तेल में भिगो गया था ये इतना बड़ा हो गया है। अब इसको देखिए ये नहीं हो पा रहा है, देख रहे हैं आप, देख रहे हैं। तो यही थी video. जय हिंद।